दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर। और आज हम बात कर लेते हैं आईपीओस के बारे में। तो तीन तीन आईपीओ जो हैं अपकमिंग वीक के अंदर में आने वाले हैं। तो पहला आईपीओ जो आने वाला है वो है फोर्टीन ऑफ जून को, ठीक है। तो जून का मतलब है आपको कल ही वो आईपीओ दिखने वाला है। This company is incorporated in 1995 B L W precision holding limited, ठीक है, सॉरी फोर्जिंग लिमिटेड। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्रिसिल की रिपोर्ट के अंदर में जो है it's among of the top ten auto component manufacture, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और दिखाने को मिली। उसके बाद में क्या करती है कंपनी जो है नाइन मैन्युफैक्चरिंग इसकी है and its assembly facilities in USA, India, China and Mexico. अब स्ट्रेंथ की बात कर लेते हो तो is one of the leading manufacturer and supplier of the global EV market, electronic vehicle market. यहाँ पर फोकस करना है आपको इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल market में। पोर्टफोलियो काफ़ी बड़ा है कंपनी का, व्हीकल सेगमेंट के अंदर में काफ़ी ऑटोमोटिव एंड डाइवर्सिफाइड है इसके पास में, स्ट्रॉन्ग आर एन डी है उसके पास में और कंसल्टेंट फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का ट्रैक रिकॉर्ड है इसके पास में। तो कंपनी का जो फाइनेंशियल बैलेंस शीट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भैया इन्होंने कमाए थे मार्च 19 के अंदर में 1731, मार्च 20 के अंदर में वो पैसा हो गया ऑलमोस्ट तीन गुना, ठीक है। अब मार्च ट्वेंटी वन के अंदर में ड्यू टू द पेंडेमिक थोड़ा सा बहुत गिरा, लेकिन मैं ये बोलता हूँ ये जो गिरावट है ना ये होनी चाहिए थी फिफ्टी परसेंट, लेकिन स्टिल फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रेवेन्यू आपको देखने को मिल रहा है ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का। तो that is a very good. And objective क्या है आईपीओ लाने का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं repayment and the prepayment of the company borrowings fully and partially. इसका मतलब डेट फ्री होना चाहती है एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पस को। देखिए कल ही इसका आईपीओ खुलने वाला है, यहाँ पर आपको सारे इन्फो है, ठीक है। सोलह को बंद हो जाएगा, इट मीन वेडनेसडे को, ठीक है। बुक बिल्डिंग के प्रोसेस है, दस रुपये की फेस वैल्यू है और प्राइस है दो सौ पचासी दो सौ इक्यानवे का, तो मतलब आपको फिफ्टी वन शेयर मिलने वाले हैं और B S E N S E पर लिस्टेड है। और ये आपको जो है बेसिकली इशू साइज जो है इसका पचपन सौ करोड़ रुपए के आसपास का है, ठीक है। इक्विटी शेयर है उसका तीन सौ करोड़ का फ्रेश इक्विटी शेयर और ऑफर फॉर सेल का जो है वो है पाँच हज़ार दो सौ पचास करोड़ का, ठीक है। इसके आगे का यह और बता देता हूँ आपको कि जो अलॉटमेंट है वो किस तारीख को मिल जाएगा आपको, बाईस को इसका रिफंड मिलेगा, तेईस को आपके डीमैट में आएगा और चौबीस को ये आईपीओ लिस्टिंग के लिए आ जाएगा पौने दस बजे के आसपास, ठीक है। अगले आईपीओ की तरफ चलते हैं, अगला आईपीओ देखते हैं किस चीज़ का है और क्या आपको जो है बेनिफिट देने वाला है, ठीक है। अगला आईपीओ चलते हैं तो है dodla dairy लिमिटेड का आईपीओ, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं नाइनटीन नाइंटी फाइव में ये भी कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी, ठीक है। उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो तेरह प्रोसेसिंग प्लांट है raw material into packaging form का मिल्क के अंदर में, ठीक है। और distribution network of the forty sales offices हैं उसके, जिसके अंदर में तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस डिस्ट्रीब्यूशन एजेंट है वहाँ पे। अब कंपनी का देखते हैं, लार्ज पोर्टफोलियो है, लीडिंग डेयरी प्लेयर है in southern region, in southern region, और स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, इंटीग्रेटेड बिजनेस मॉडल है, एक्सपीरियंस बोर्ड और मैनेजमेंट है वहाँ पर। बैलेंस शीट को अगर, अगर हम मेजर करते हैं तो अट्ठारह से उन्नीस में अगर हम जाते हैं तो सौ करोड़ से मतलब कुछ एक अच्छा बेनिफिट लिया सिक्सटी सेवेंटी करोड़ का। उसके बाद अगर उसके ऊपर जाते हैं ट्वेंटी के अंदर में तो यहाँ पर थोड़ा सा डिक्रीज हो गया। लेकिन फिर आ, हम पूरा ओवरऑल को लेते हैं। देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ट्वेंटी वन का रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ है। तो अगर आप ये सोच रही हैं यहाँ से ये फॉल हो गया चार सौ करोड़ हो गया, नहीं, इन दोनों का आप मिलाओगे तब इससे कंपैरिजन होगा। तो अगर ये 627 करोड़ है और अगर मैं इन दोनों को मिलाता हूँ तो ऑलमोस्ट 1200 करोड़, तो इसका मतलब क्या है कि ये डबल कर गया यहाँ से प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डबल हो गया, तो इसका मतलब ये बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है। Repay and prepay of the company borrowing, जो ऑब्जेक्ट है इशू करने का, फाइनेंशियल कैपिटल एक्सपेंडिचर और कॉर्पोरेट जनरल पर्पस के लिए, ठीक है। इक्विटी शेयर की वैल्यू जो है वो 421 की होगी, 35 शेयर होंगे, बीएसई एनएसई पे लिस्टेड होंगे। आपको आपका जो है अलॉटमेंट होगा 23 तारीख को, 24 को रिफंड होगा, 25 को डीमैट में और 28 को लिस्टिंग होगी, मतलब in the end of the July. Last IPO की बात करते हैं जो आने वाला है 16 तारीख को, ठीक है। और हम देखते हैं कि इसके अंदर में क्या है। ये है किम्स हॉस्पिटल, 1973 में ये इनकॉर्पोरेट हुआ था तेलंगाना के अंदर में। कंपनी की जो स्ट्रेंथ है उसको देख लेते हैं। So one of the largest corporate health sector service provider in AP Andhra Pradesh and Telangana. Highly qualified train doctors हैं वहाँ पे, स्ट्रॉन्ग ऑपरेशन और एक्सपीरियंस स्टाफ है वहाँ पे, ठीक है। अगर हम आगे चलते हैं बैलेंस शीट पर तो इसको लॉस खाना पड़ा था 2019 के अंदर में। उसके बाद में इसमें प्रॉफिट के एक हज़ार एक सौ पचास रुपये का, बिकॉज पेंडेमिक आया वहाँ पर, तो आपको काफ़ी अच्छा मतलब जो है रेवेन्यू देखने को मिला। पेंडेमिक स्टार्ट ही हुआ था और उसके बाद में जहाँ से प्रॉफिट जो है इसने डबल कर दिया। तो देखिए लॉस से प्रॉफिट, प्रॉफिट से प्रॉफिट को डबल करना, तो ये एक बहुत अच्छी मतलब चीज़ है कि मतलब कंपनी ने वहाँ से लॉस से प्रॉफिट में ही प्रॉफिट से प्रॉफिट को भी डबल कर लिया है। अब देखिए ऑब्जेक्ट क्या है इनका यहाँ पर आने का, तो बोल रहे हैं पेमेंट करना चाहते हैं to is all firm subsidiary K H K P L S I M और मीट जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। अब इसका क्या सीन है, वैल्यू है शेयर की जो है 815 से 825 के बीच में, 18 शेयर आपको मिलेंगे, बीएसई एनएसई पर लिस्टेड होंगे ये शेयर। और आपको यहाँ की डेट दिखा देता हूँ, अलॉटमेंट इसका 23 को है, 24 को इसका इनिशिएशन ऑफ रिफंड है, 25 को आपके डीमैट में आ जाएगा, 28 को आपको लिस्टिंग मिल जाएगी जो है पौने दस बजे नाइन फोर्टी फाइव पर आपको लिस्टिंग का प्री ओपन मार्केट मिलता है। 10 बजे से इसमें ट्रेडिंग जो है स्टार्ट हो जाती है। तो ये तीनों शेयर्स हैं। अगर आप मुझसे पूछें कि आपको किसके अंदर में मतलब पर्टिकुलरली जाना चाहिए तो मैं आपको बोलूँगा तीनों अच्छे हैं, तीनों अपने अपने सेगमेंट में अच्छे हैं, ठीक है। हॉस्पिटैलिटी सेक्टर, सॉरी हॉस्पिटल का जो सेक्टर है एक तो वो है, एक आपके डेयरी प्रोडक्ट का, इसका मतलब एफएमसीजी खाने का सेक्टर है, और एक आपके ऑटोमोबाइल का सेक्टर है, एक वो है।
तीनों अपने आप में डिफरेंट आईपीओ हैं, तीनों के तीनों। और स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट अगर किसी की देखने को मिल रही है जहाँ से पैसा को डबल देखने को मिल रहा है, तो वो है हॉस्पिटैलिटी सेक्टर वाला, ये हॉस्पिटल बेसिकली जिसने लॉस से प्रॉफिट आया, प्रॉफिट से प्रॉफिट को डबल कर लिया है, ठीक है। दूसरा अगर आप मेरे से पूछेंगे तो वो है डेयरी, क्योंकि दूध जो है दूध बंद नहीं होता, दूध बढ़ता ही रहता है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे आएगा auto, this is also EV. तो मैं आपको बोलूँगा आपको तीनों आईपीओ में लगाना चाहिए पैसा, प्रायोरिटी में आप हॉस्पिटल वाले को रखें, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि आप अपने शेयर्स की वैल्यू या शेयर्स की क्वांटिटी कितना रखना चाहते हैं उसके ऊपर में। तो सबसे ज़्यादा शेयर्स जो है वो आपको मिलेंगे फर्स्ट ऑटो वाले में, दूसरे नंबर पे आपको मिलेंगे डेयरी में, और तीसरे नंबर पे सबसे कम शेयर मिलेंगे आपको इस हॉस्पिटल वाले सेक्टर में। तीनों अच्छे हैं, तीनों में से किसी में भी आप पैसा लगा सकते हैं। प्रायोरिटी में हॉस्पिटल रहेगा सबसे ऊपर में, क्योंकि बिकॉज हेल्थ सेक्टर जो है स्टिल अभी भी ऊपर है और ऊपर ही रहने वाला है। उसके बाद में डेयरी जो आपके डेली रूटीन में आते हैं, then EV according to the needs, ठीक है। सो ये सब कुछ है। और ये हमारा ग्रुप का नंबर है, आप चाहें तो इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर वन टू ज्वाइन, ठीक है। ये नंबर आप सेव कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये पर मंथ का फीस है, जहाँ पर आपको इसी टाइप की सारी नॉलेज आपको मिल जाती है, कंसल्टेंसी आपको मिल जाती है पूरे एक महीने के लिए, और ये आप एक दिन के अंदर पैसा जो है रिकवर कर सकते हैं कभी भी market के अंदर में। नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग zerodha दोनों का लिंक दिया हुआ है। बेसिकली क्यों? क्योंकि दोनों के अंदर आपको अकाउंट खुलाना है। क्योंकि देखिए जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं ना, तो आप बैंक्स के साथ में करते हैं तो आपको सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन देना होता है, जहाँ पर इन दोनों के अंदर आपको बीस रुपये पर ट्रांजेक्शन ही लगता है, ठीक है। zerodha के अंदर में life time brokerage free है, आपको brokerage नहीं देना होता, दो सौ रुपये बस साल का देना होता है। एंजल ब्रोकिंग के अंदर आपको दो सौ रुपये में नहीं देना होता, अकाउंट ही फ्री है, और आप में इसको तीन गुना मार्जिन मिल जाता है आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर में, ठीक है। एक महीने के लिए brokerage आपको फ्री मिलती है और एक महीने के लिए जो है आपको मार्जिन ब्लॉक भी फ्री मिलता है कि अगर आप किसी ऑप्शन के शेयर को अगर आप सेल करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए जो आपको ब्लॉक करने पड़ते हैं किसी भी शेयर को बेचने के लिए, वो एंजल ब्रोकिंग के अंदर में आपको फ्री मिलता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, अकाउंट भी फ्री और brokerage भी एक महीने के लिए फ्री। तो आप चाहें तो दोनों के अंदर अकाउंट खुला सकते हैं, नीचे दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। कभी आप किसी से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, कभी एंजल से, कभी zerodha से, एज पर योर कन्वीनियंस, ठीक है। लेकिन दोनों में अंदर अकाउंट खुलाएंगे तो आपका brokerage जो है वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएगा, वो भी एक टाइप की जो है आपका प्रॉफिट ही है, सेविंग्स भी आपका एक तरह का प्रॉफिट ही है जो आपको दिखता नहीं है, इनविजिबल होता है, लेकिन आप पे करते रहते हैं उसको आपके अदर बैंक अकाउंट्स के साथ में, जिसके अंदर आपका डीमैट अकाउंट खुला हुआ है या फिर और अदर डीमैट्स अकाउंट्स के अंदर में। सो नीचे दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाके आप दोनों का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोनों के अंदर आप अकाउंट खुला सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है आप मुझे आप डीएम कर सकते हैं इसी नंबर पर। So guys thank you so much.